मोबाइल में इ-बुक किसमें लिखते हैं? अगर आपके पास सैमसंग का मोबाइल है तो आप सैमसंग नोट में इ-बुक लिख सकते हैं। सैमसंग मोबाइल में इ-बुक लिखने के लिए सैमसंग मोबाइल का जो नोट है उसमें कई फॉर्मेट में सेव करने के लिए ऑप्शन होता है। आप यहाँ देख सकते हैं, मैं यहाँ पर कुछ लिखता हूँ। सैमसंग के नोट में लिखने के बाद आप इसे सेव करना चाहते हैं तो यहाँ राइट साइड में ऊपर तीन डॉट पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सेव एज फाइल करके है। आप जब यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर कई ऑप्शन हैं, Samsung note file, PDF file, Microsoft Word file, Microsoft PowerPoint file, image file, text file. तो यहाँ पर आप अगर सैमसंग के नोट में अगर आप लिखते हैं तो पीडीएफ फाइल में सेव करने के लिए ऑप्शन होता है, इसे आप पीडीएफ में सेव कर सकते हैं। और लिखने के लिए भी आपको आसानी होगी क्योंकि सैमसंग नोट में वो सभी फीचर्स हैं जिसे आप एक बुक लिख सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास सैमसंग मोबाइल नहीं है तो आप गूगल डॉक्स में लिख सकते हैं। ये डॉक्स करके है, आप इस डॉक्स में अपना इ-बुक लिख सकते हैं इस तरह से। इ-बुक लिखने के बाद आपको सेव करना है पीडीएफ फाइल में। आप यहाँ ऊपर राइट साइड थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर नीचे आपको शेयर एंड एक्सपोर्ट करके ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर ऑप्शन आता है सेव एज, आपको यहाँ सेव एज पर क्लिक करना है जिसमें कई ऑप्शन मिलते हैं। तो दूसरा ऑप्शन है डॉट पीडीएफ फाइल, आप अपने लिखे हुए कंटेंट को पीडीएफ फाइल में सेव कर लीजिए। तो ऐसे ही यूजफुल जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद।